ये कुविट नाइंटीन का कर्फ्यू है और ये आपके सामने द्रिश्चे हैं, कि ये कर्फ्यू है और ये कर्फ्यू के बीच में साड़े यारा के करीब करीब का टाइम है और इतनी सारी गाडियां कहा जा रही हैं किसी को कोई पता नहीं कि कोट नाइनटीन के कर्शू के बीच में ठीक किनाल रोड के दिश्य है अब किनाल रोड के दिश्य रेखे ये फॉलिस कर में किसी ये पूचा नहीं जा राएक है इसनी सारी गाडिया ये तने सारे लोग आखिर का रहे आगे हैं जा कहा है इस सेट डिस्टिक एड्मिस्रिश्विशन को इसका संग्यान लेना लेना होगा और अदे से यह दिून लोग हैं तीन लोग हैं चार लोग हैं तीन लोग हैं यानि नाम मात्र करव्यू है कि प्रशासन आखिरकार कर क्या रहा है यह किस तरह का क्विड-19 का करोना करफ्यू है ये क्या तमाशा है कर्फ्यू के नाम पे इतना बड़ा तमाशा आखिरकार जम्म कश्मीर में क्यों हो रहा है ये आप देख सकते हैं किसी की समझ में नहीं आ रहा कि ये लोग आखिरकार इतनी बड़ी तदाद में कहां जा रहे हैं कहां से आ रहे हैं कोई बता नहीं ये आ आप तक ठीक केनाल लोड से पहुंच रहे हैं। यह आप देख सकते हैं। कहां जा रहे हैं यह लोग, क्यूं जा रहे हैं, कोई पता नहीं, लेकिन हमको घर से निकलना है। हमको घर पे नहीं बैठना है। और मैं पहले भी बता चुका, कि इसमें सबसे बड़ा कॉंटर्पिटर गर्मन मेडिकल कॉलेज जम्मू का प्रशासन है। जरोंने कोविट 19 वाडू में पेशेंट के साथ अटेंडेट को जाने की पूरी पूरी इजाज़त दे रखी है। यह आप देख सकते हैं। इन में इसे कई यह से होंगे जो अटेंडेंट होंगे। तीन तीन चार चार लोग अटेंडेंडेंट बनकर जो है वो मेडिकल कॉलेज पहुंच रहे हैं। यह आप देखें। कहां जा रहे हैं यह लोग को इन से पूछे। और यह किस तरह का करोना कर्फ्यू है यह किसी की समझ में नहीं आ रहा है। इसको करोना कर्फ्यू कहें या करोना कर्फ्यू मजाग कहें। यह आप प्रशासन तै करें। यह आप द्रिश्य ध्यान से देखिएगा और सोचिएगा कि प्रशासन कहता क्या है और ग्राउंड पे होता क्या है यह आप देखिए पुलिस कर्मी खड़े है अचानक किसी को रोक कर उससे पूछ लेते हैं कि आप कहां जा रहे हैं लेकिन जिस सीरिसनेस के साथ कर्फ्यू लगना चाहिए उस सीरिसनस के साथ कर्फ्यू लगे इसकी प्रोबिलिटी भी कम है और इसकी पॉसिबिलिटी भी कम है यह आप ध्यान से देखिएगा पुरा शेहर घूम रहा है घूमते रहिए घूमते रहिए यह देखिए आप